Hello, welcome to my channel Radhe boutique. मैं हूं मीनू वर्मा और आज मैं आपको बताऊंगी कि अम्ब्रेला फ्रॉक की कटिंग कैसे करते हैं। फुल अम्ब्रेला फ्रॉक की कटिंग मैं आज आपको बताने जा रही हूँ। ये मेरे पास में चुनून का कपड़ा है और ये मेरे पास कपड़ा है जो पाँच मीटर कपड़ा है। अब मैं इसकी कटिंग बताती हूँ आपको। सबसे पहले हमें इस कपड़े को इस तरह से उल्टा इस तरह से फोल्ड करना है। उल्टा फोल्ड करने के बाद में हमें यहाँ पर ऊपर से जो हमारी जो पेटी बनेगी अम्ब्रेला फ्रॉक की, हमें उसका निशान लगाना है। और हमें ये देख लेना है कि किसी की यहाँ से चेस्ट से ये ज़्यादा है या वो ज़्यादा मोटी है तो हमें कपड़ा अलग-अलग लेना पड़ेगा। लेकिन जो मैं बना रही हूँ वो एक पतली लड़की का फ्रॉक है, तो ये इस तरह से डबल पहने में इसका पेटी का सर आ जाएगा। अगर ना आता हो तो आप एक बार यहाँ से लेकर दोबारा यहाँ से लेकर अलग-अलग लेके पेटी का कपड़ा ले सकते हो। यहाँ पर मैं पेटी का यहाँ पे साइज रख रही हूँ साढ़े पंद्रह। मेरी यहाँ पे साढ़े चौदह पेटी तैयार रहेगी। आधा इंच यहाँ पे मार्जिन में जाएगा और आधा इंच नीचे मार्जिन में जाएगा, तो मैं यहाँ पे साढ़े पंद्रह पे निशान लगा रही हूँ। यहाँ पर मैंने निशान लगाने के बाद में यहाँ से मैं इसकी कटिंग कर दूँगी और इसको इससे अलग कर दूँगी। ये मैंने पेटी के दोनों साइड का, फ्रंट का और आगे का, फ्रंट का और पीछे का, दोनों का कपड़ा निकाल लिया है। और अब मैं इसको बीच में से यहाँ से काट कर इसके दो पीस बना दूंगी। मैंने पेटी वाले कपड़े के ये दो पीस बना दिए हैं और ये आगे का और ये पीछे का, ये दो हो जाएंगे। अब जैसे हम सूट की कुर्ती काटते हैं और इस तरह से डबल फोर फोल्ड करके कपड़े को रखते हैं, इसी तरह से मैंने इस कपड़े को रख दिया है और इसी तरह से मैंने इस कपड़े को रख दिया है। अब जैसे हम कुर्ती की कटिंग करते हैं और तीरे का, आर्महोल का निशान लगाते हैं, उसी तरह से हमें इसके ऊपर भी इसी तरह निशान लगाना है। ये देखिए, मैंने इसको इस तरह से डबल करके ये आगे का फ्रंट और पीछे का फ्रंट इस तरह से रख लिया है। और अब मैं इसका जो मेजरमेंट है उसके हिसाब से यहाँ पे निशान लगाऊंगी। यहाँ पर मुझे इसका तीरा रखना है छः इंच और यहाँ पर इसका आर्महोल मुझे रखना है सात इंच। अब यहाँ से मुझे देख लेना है कि यहाँ पे छः इंच का निशान कहाँ पर आ रहा है, इस तरह से। और मैं इस स्केल की मदद से यहाँ पे एक लाइन खींच लूँगी इस तरह से। अब हमें यहाँ पे जो सात पे निशान आया है यहाँ पर इस तरह से एक लाइन ड्रॉ कर देनी है।
और अब हमें यहाँ पे सात इंच के ऊपर इसकी फिटिंग का निशान लगाना है कि इसकी फिटिंग कितनी है और यहाँ पर इसका ब्रेस्ट का जो सामना है वो कितना है। इसका जो ब्रेस्ट का है वो सोलह इंच है, तो मैं यहाँ पे आठ इंच का निशान लगा रही हूँ। और इसकी कमर है पंद्रह, तो मैं यहाँ पे साढ़े सात का निशान लगा रही हूँ और इस निशान को इस तरह से इसके साथ में मिला रही हूँ। अब हमें यहाँ पे आर्मोल का उसी तरह निशान लगाना है जैसा हम और कमीज के अंदर भी लगाते हैं। यहाँ पे हमें दो इंच का निशान लगाना है और इसको इस तरह से अच्छी तरह गुलाई दे देनी है। और अब हमें यहाँ पे सवा एक इंच के ऊपर निशान लगाना है और इसको भी इस तरह से राउंड में गोलाई दे देनी है। अब हमें इसकी कटिंग करनी है। तो पहले हमें जो हमने यहाँ पे दो इंच का निशान लगाया है तो दोनों पर्दों की इस तरह से हम कटिंग कर देंगे। अब हमें जो आगे वाला फ्रंट है उसको इस तरह से उठाकर देख लेना है कि ये आगे आगे वाला है, पीछे वाले की कटिंग हमें नहीं करनी है। और इस तरह से हमें जो फ्रॉक का आगे का फ्रंट है पेटी का, उसकी कटिंग इस तरह से कर देनी है। अब ये हमारी पीछे की कटिंग है और ये हमारी आगे की कटिंग है। और यहाँ पर हमें थोड़ा सा डाउन कर देना है इस तरह से, ताकि हमारा गला पीछे का आगे का पीछे ना जाए, इसलिए यहाँ पर इस तरह से थोड़ी सी आधा इंच का हमें डाउन करना होता है। और ये हमारा एक्स्ट्रा मार्जिन के लिए कपड़ा अंदर डेढ़ इंच का हमने छोड़ दिया है। अब हमें पेटी के नीचे का अम्ब्रेला है फ्रॉक का जो उसे तैयार करना है। अब मैंने इस फ्रॉक का अम्ब्रेला नीचे का घेर काटने के लिए चालीस इंच का कपड़ा डबल में फोल्ड कर लिया है। चालीस इंच ऊपर ये चालीस इंच ही नीचे है। और जैसे हम प्लाजो काटते हैं उसी तरह से उसके वो कोना उठाना है और उसके बराबर हमें यहाँ पर कर देना है।
इस तरह से हमें ये कोना इसके साथ में यहाँ पर अटैच कर देना है इस तरह से, और ये इस तरह से हमारा फोर फोल्ड में हो जाएगा। अब हमें हमारी जो कुर्ती है उसको उठाना है इस तरह से और इसको भी हमें फोर फोल्ड में इस तरह से कर देना है। इस तरह से पकड़ के हमें फोर फोल्ड में कर देना है, ताकि ये भी फोर फोल्ड है और ये भी फोर फोल्ड है, तो इसका जो यहाँ से पेटी का है इसके बराबर आ जाएगा। इसको इस तरह से पकड़ो और पकड़ने के बाद में इसको इस तरह से कर दो और इसके ऊपर यहाँ पे जहाँ पर ये सेट हो रहा है वहीं पर इसको रख दो। तो ये यहाँ पर इस तरह से सेट हो रहा है। तो हमें यहाँ पे निशान लगा लेना है इस तरह से, और निशान लगाने के बाद हमें इसको यहाँ से उठा लेना है।
अब हमें देखना है इसका यहाँ पे साढ़े सात आ रहा है, तो यहाँ पर भी हम साढ़े सात का निशान लगाएंगे और यहाँ पर भी हमें साढ़े सात का निशान लगाएंगे और इसको इस तरह से ड्रॉ कर देंगे। ड्रॉ करने के बाद में ये हमारी यहाँ से कटिंग हो जाएगी। अब हमें ये देखना है कि हमारी जो फ्रॉक की लंबाई है हमें कितनी रखनी है। मुझे मेरी फ़्रॉक की लंबाई 45 इंच तैयार रखनी है, जिसके ऊपर ये मेरी 15 इंच की पेटी आ जाएगी। और आगे इसलिए यहाँ पे मैंने इंची टेप को 15 इंच तक ऊपर निकाल दिया है। इसके बाद में ये मैं लंबाई रख रही हूँ यहाँ पे, तो ये मेरा 45 इंच का निशान यहाँ पर आ रहा है, तो मैं यहाँ पे निशान लगा रही हूँ। और निशान लगाने के बाद में मैं यहाँ पर इंची टेप रखूँगी और यहाँ पे 30 के ऊपर निशान लगाऊंगी, क्योंकि 30 इंच ये नीचे का अम्ब्रेला हो गया और 15 इंच पेटी का हो गया, तो ये मेरा 45 इंच तैयार हो जाएगा। और इसके अंदर मैं 1 इंच मार्जिन के लिए रख रही हूँ, जो नीचे की तरफ फोल्ड हो जाएगा। तो मैं यहाँ पे 31 इंच का निशान लगा रही हूँ। अब मैं यहाँ पे इकतीस इकतीस इंच का इस तरह से निशान लगाती जाऊँगी। ये देखिए मैंने यहाँ पे 31 इंच का निशान लगा दिया है। ऊपर मेरी पेटी आ जाएगी 15 इंच की। और अब मैं यहाँ पर इसकी कटिंग कर रही हूँ। ये मैंने यहाँ से भी इसकी कटिंग कर दी है। और कटिंग करने के बाद में ये देखिए इसका घेरा कुछ इस तरह से बन गया है। और ऊपर हमारी जो पेटी है उसको हम इस तरह से इसके साथ में सिलाई करते वक्त सेट करेंगे।
ये हमारी ऊपर इसके साथ में पेटी अटैच हो जाएगी और ये हमारा इस तरह से इसका घेरा बन जाए। ये हमारी ऊपर इसके साथ में पेटी अटैच हो जाएगी और ये हमारा इस तरह से इसका घेरा बन जाएगा। और इसके नीचे हम पीको कर लेंगे और यहाँ पर हमारा गला और बाजू लग जाएंगे। इस तरह से हम घर पे अम्ब्रेला कटिंग का फ्रॉक बहुत अच्छी तरह से काट सकते हैं और बहुत अच्छी लुकिंग के साथ इसकी सिलाई करके पहन सकते हैं। हेलो दोस्तों, आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और और बेल आइकन को ऑल पर जाकर प्रेस करें ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। Thank you.